हालो दोस्तों मैं उपरिंद पुमार आप सभी का स्वागत करता हूं अपने चैनल में आज मैं आप लोगों को घुमाने ले चल रहा हूं दोस्तों चतिस गड़ के सबसे बड़ा मेला इसको ताता पानी मेला महुत्सों के नाम से जानते हैं यहां पर मेला का आयोजन बहुत पहले से होते आ रहे हैं यहां मेले का आजन मकरा सक्रांती के सूब उसर पर तीन से चार दिनों का मेला आयोजित होती है इस जगा के खासियत यह है दोस्तों कि यहां पर जो पानी है ओ необходимо हमेशा गर्म रहती है इस पानी में चुना पत्थर की बहुलता है या कुछ खनी लवन के भी बहुलता है जिसके कारण इहां के पानी में नहाने से जो खसरा होती है तोचा समंदी जो बीमारिया होती है दूर हो जाती है ऐसा मने आता है है और यहां पर एक siu मंदिर भी है जो फ्राचिन काल की siu मंदिर में करना अभील मंदिर को अभ गॉशं के द्वारा एक बहुत बढ़ा अटार प्रतान किया गया अधि भुथ बढ़ा sukiसा मन्दिर में पूंध senior कि वीजिसाया लेट करतेघेमें मैं पोलोको उस जगह पर लेज चलते हैं आप वीडियो को लार्तर जयो देखेगा ठ् stock ů ये घुत झाल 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 हम मंडीर के अंदर प्रवेश कर रहे हैं दोस्तो जहां पर स्रिव लिंग्य श्थापित किया गया हैं और स्रिव के जितने भी रूप है शब झाल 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 देख सकते हैं आप इसके बदा और परियाटा निस्तलर श्री श्रीडिये स्वर है श्री के दार नाथ देख सकते हैं इसके बाद अगर से श्री नागे स्वरन जी इलके मर्दी लगी हुए है इतर आप देख सकते हैं कि फूरे इस्वर मंडल है जिसके उपर बहुत बड़ी मूर्तियां थी इसके नीचे सबपरिसर में हैं श्री केदार नाथ बिजना दान श्री ग्रेश वर ऐसे मूर्दियां लगगा यहां परके अगर गिंदी करें दोस्तों तो इन इसे इसे बारा बारा ऐसे श्री मूर्थियां इस्थापित किये गए हैं आप देख सकते हैं इस तरह से हैं बहुत अच्छा जगा आप आए गुमने यह हो गया श्री में नाथ पद्याजी के तरह जो हार पे नाथ वाला जी को चलिए दोस्तों आप लोग अब ले चलते हैं वैसे जगर पर जहां पर बड़ बड़े संस्था एंजियो और प्रसासनिक बिभाग के द्वारत इस्टोल लगातर थिम को प्रदर्शित किये जात तो यह माइनिंग के भी सेंब बताया गया है कि कोई बिचिज अंदर से खनीच पदार थिम लोग कैसे बाहर खुदाई करके निकालते हैं झालते हैं झाल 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 यह जो दीख रहा दोस्तों एगरिकल्चर फार्मिंग के बिसें बताया गया है और वाटर ड्रीपिंग जो सिस्टम होता है जैसे पानी को हम लोग सिंचीत कर सकते हैं बचा सकते हैं उसके बिसें में बताया गया है झाल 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 झाल